Hello guys, welcome to my channel, मैं नाम सचिन सिंग है तो सबसे पहले, I am sorry, बहुत दिन के बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, थोरा family issue था Anyway, आज मैं आप लोग को बताऊंगा, IET हैदरबाद में एडमिशन के लिए आप लोग कितना स्कोर करना पड़ेगा J.E. Advance के एक्जाम में, मैं individually हर एक engineering department का बताऊंगा जैसे civil engineering का, electrical engineer का, और software engineering का, etc तो वीडियो बहुत important है, आप लोग के लिए तो इसको सुरू से लेके last तक देखेगा और अगर अभी तक आपने शनल को subscribe नहीं किया, तो सबसे पहले शनल को subscribe कर लिजे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं IIT हैदराबाद के बारे में तो IIT हैदराबाद का पूरा नाम है Indian Institute of Technology हैदराबाद और IIT हैदराबाद भारत के तेलंगना डिस्टिक में है और IIT हैदराबाद is one of the best IIT college in India और अगर rank का बात करें तो यह 7th rank है यानि IIT हैदराबाद top 10 IIT college में भी आता है और अगर आप लोग को IIT हैदराबाद में admission लेना है तो आप लोग को दो exam clear करने पढ़ेंगे सबसे पहले J main उसके बाद J advance तो चलो बीना time waste किये में अब आप लोग को बताता हूँ कि IIT हैदराबाद में admission के लिए आप लोग कितना score करना पड़ेगा J advance exam में अगर आप लोग को बायो technology का course करना है IIT हैदराबाद से तो इसका open rank है 5200 5200 और इसका close rank है 7000 और अगर आप लोग chemical engineering का course करना है IIT हैदराबाद से तो इसका open rank है 3400 3400 और इसका close rank है 5600 5600 और अगर आप लोग computer science engineering का course करना है IIT हैदराबाद से तो इसका open rank है 500 500 और इसका close rank है 1,000 एक हजार अगर आप लोग को electrical engineering का course करना है IIT हैदराबाद से तो इसका open rank है 1,500 1500 और इसका close rank है 2,500 2500 और अगर आप लोग को mathematics and computing engineering का course करना है IIT हैदराबाद से तो इसका open rank है 1,300 यानि 1,300 और इसका close rank है 1,700 1,700 अगर आप लोग को mechanical engineering का course करना है IIT हैदराबाद से तो इसका open rank है 2,300 यानि 2,300 और इसका close rank है 3,400 तो चलो आज के लिए बस इतना ही and sorry once again video लेट से upload करने के लिए and thank you very much for your love and support तो वीडियो अच्छा का तो वीडियो को like करो और वीडियो से related या IIT से related कोई भी question हो तो comment box में comment करो या आप Instagram में भी message कर सकते हो तो चलो मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye